इसकंद पुराण कती है जिस व्यक्ति पर कर्जा बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाता है और कर्जा चूकता नहीं है आप बहुत प्रयास कर लिए करोडों रुपे का कर्जा हो गया यहां से लिया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया वहां से उठाया वहां दिया तो न नाराद इसलिए प्रशास्निक कारें के लिए मांसिक टेंशन में परिशानीयों में बटकेश्वर महादेव का समर्ण किには जाडर cannabis और यदि निवेदन करूंगा बहुत जादा यदि आपको करजा हो गया है बहुत जादा करजा हो गया और वो करजा चूकी नहीं रहा तो थोड़े दिन बढ़के पेड़के नीचे आप बढ़केश्वर महादेव के लिए एक लोटा पानी उसमें थोड़ा सा पिसा हुआ च बढ़केश्वर महादेव के नाम से बढ़के पेड़के नीचे अपनी कामना करकर जो करजा हुआ है उस करजे का भान देते हुए इसमन देते हुए छोड़ जी महाराज दो या तीन सुम्बार एक ही जगा पर करना तीन सुम्बार वाद महीं से बढ़के पेड़ की थोड़ी सी जड़ उठा लाना और उस जड़ को कोई धागे में बांद कर या तो अपनी गले में डाल लो या अपनी जेब में पटक लो उसको थोड़े दिन पटक कर रखना लगवग लगवग दो से तीन महीना पटक कर रखो वो जड़ जैसे बढ़का पेड़ विस्तार होता है पानी गिरे ना गिरे जल वरिष्टी हो ना हो गर्मी पड़े ना पड़े उसको कोई परक नहीं पड़ता बढ़का ब्रख्च आप रूप पहलता जाता उसकी जड़े अपने आप प्रबल होती है उसी तरह ये बटकेश्वर महादेव कहीं से भी अगर जड़ आपके पास में रखी है एक महीना, दो महीना, तीन महीना तक तो ये जड़ अपने आप लच्चमी को पकड़ कर खीच कर लाती है और करजे से मुक्त कर दे बटकेश्वर महादेव का इसमन्ण सुक का देना हो